आज मैं आप लोगों के बीच अलग अलग डाटा के साथ आया हूँ, एक दो वीडियो के साथ आया हूँ, मतलब एक वीडियो दिखाऊंगा आपको और सब कुछ इन जनरल जो हमारे देश में आजकल बहुत सनसनी खबरें हैं और स्पेसिफिकली जो रेप के केसेस निकल निकल के आ रहे हैं, लगातार आ रहे हैं। hathras की घटना के तुरंत बाद, जैसे 29 तारीख को वो लड़की चली गई, नहीं रही हमारे बीच, उसके बाद तुरंत एक घटना और हुई, दलित लड़की के साथ ही हुई। मैं क्यों मेंशन कर रहा हूँ मैं आपको बताऊंगा, बाद में समझ में आएगा, पूरा देखिएगा। और मैं चाहता हूँ कि अगर आप मेरी आवाज़ को समर्थन देना चाहते हैं तो कुछ मत करिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, दूर तक पहुंचेगी बात तो तभी शायद आपके मन की बात भी मेरे वीडियो के थ्रू दूर तक, बहुत दूर तक पहुंच सकती है और कोई एक्शन की उम्मीद कर सकते हैं। हमारे पास सोशल मीडिया ही एक तरीका रह गया है, आप कोरोना के माहौल में रोड पे नहीं उतर सकते। तो ये 1 अक्टूबर यानी आज की ही न्यूज़ है, मैं आपको सुनाता हूँ। The Indian express की है। टाइटल क्या है? After Hathras 22-year-old Dalit woman raped killed in Uttar Pradesh. Dalit woman ये लोग बार बार क्यों मेंशन करते हैं, इनके पीछे का एक बार मैं इस मीडिया हाउस को, इस नहीं इस मानसिकता के मीडिया हाउस को भी एक्सपोज करना चाहता हूँ। और आप सोचेंगे कैसे, तो आप पहले देखिए कि एक्सपोज ये लोग होते कैसे हैं। इनकी ये जो पॉलिटिक्स है, मीडिया वाले भी पॉलिटिक्स करते हैं, पता चल जाएगा आपको। अब इन्हीं की रिपोर्ट ये भी कहती है उसी मुद्दे पे कि senior police officer said two men identified as Shahid and Sahil have been arrested. They called her to their place on the pretext of friendship. दोस्ती के नाम पे उन्होंने उस लड़की को अपने घर पे बुलाया और रेप किया, छोड़ दिया, हॉस्पिटल ले गए, उसके बाद जब कंडीशन ख़राब लगी तो छोड़ दिया।
Oh my God! Wow!
इस रिपोर्ट के हिसाब से जब फैमिली ने कांटेक्ट करने की कोशिश की, जब लड़की, जैसे सीक्वेंस में देखा जाए तो जब इन दोनों ने उसको बुलाया दोस्ती के नाम पे, लड़की गई, परिवार ने संपर्क करने की कोशिश की, परिवार को लड़की नहीं मिल पा रही थी, फ़ोन नहीं उठा पा रही थी। उसी रात में, इस रिपोर्ट के अनुसार उसी रात वो वापस आ रही थी बुरी हालत में, ग्लूकोज की बॉटल लिए हुए रिक्शे पे। जब उसको हॉस्पिटल ले जाने के लिए जल्दीबाजी की गई तो हॉस्पिटल के रास्ते में उसकी मृत्यु हो गई। बलरामपुर पुलिस का ये कहना है, आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, हिंदी में लिखा है, पढ़ सकते हैं। मेन बात यह है कि लिखा गया है कि हाथ पैर व कमर तोड़ने वाली बात असत्य है।
इसमें सिर्फ रेप वाली बात ही सत्य है, उसके अलावा और कुछ जैसे टॉर्चर या फिर हाथ पैर तोड़ देना, कमर तोड़ देना, वो वाली बात असत्य है। मैंने आपसे शुरुआत में कहा था कि मैंने क्यों दलित वुमेन मेंशन किया, जैसा इस रिपोर्ट में भी लिखा हुआ है, क्योंकि ये जो हमारी लेफ्ट की जो मीडिया इंडस्ट्री है जो इसको पोलराइज करती है एक तरफ, जैसे कि अभी hathras मामले में कुछ पोर्टल्स ये दिखाने में लगे हुए थे कि अपर कास्ट ने लोअर कास्ट दलित महिला का रेप किया और भुना रहे थे कि सारे के सारे ठाकुर थे और दलित महिला का रेप हुआ, पूरा पूरा माहौल बनाया गया, मतलब अपर कास्ट और लोअर कास्ट का डिफरेंस दिखाने की कोशिश की जा रही थी। यहाँ पे क्राइम से मतलब नहीं है किसी को, यहाँ सिर्फ हमें कैसे सांप्रदायिक माहौल पैदा करना है, कैसे हमें एक मुद्दे में से एक पॉलिटिक्स का माहौल क्रिएट करना है ताकि जिनके उनके आका लोग हैं, जिनका हाथ उनके सर पे है, उनको फ़ायदा मिल सके। जैसे अखिलेश यादव तुरंत कूद पड़े, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी सब कूद पड़े, अरविंद केजरीवाल, सब ने अपनी पॉलिटिक्स का पूरा बयानबाजी करके इस मुद्दे को भुना लिया। लेकिन जब इस मुद्दे में आपको जो दो लोग पकड़े गए हैं, आपने कहीं टाइटल में ये नहीं मेंशन किया कि दोनों मुसलमान थे, टाइटल में कहीं आपने मेंशन नहीं किया कि दोनों के नाम क्या थे। लेकिन यही वो इंडियन एक्सप्रेस है। आपको कंपैरिजन दिखाना चाहता हूँ। कुछ लोग मर्ज करके जब डालते हैं तो आपको काम की चीज़ मिल जाती है, आपको पिक करना चाहिए, मुझे मिल गई। तो यही वो इंडियन एक्सप्रेस है। जब hathras में हुआ तो प्रॉपरली मेंशन हुआ, यहाँ पे आप कंपैरिजन देख सकते हैं ANI और the Indian express का। प्रॉपर मेंशन हुआ कि अपर कास्ट ने लोअर कास्ट का रेप किया, टाइटल में ही मेंशन है। लेकिन वहां पे जब आपको दो मुसलमानों को मेंशन करना चाहिए था, अकॉर्डिंग टू आपकी जर्नलिज्म, आप मेंशन करते हैं कास्ट को, तो आपको रिलीजन को भी मेंशन करना चाहिए था कि दो मुसलमानों ने एक दलित का रेप कर दिया और सबसे ज़्यादा यही पाया जाता है। पर आपने अपनी एजेंडावादी सोच को कायम रखते हुए सिर्फ दलित वुमेन मेंशन करना जरूरी समझा, ये नहीं कि उस दलित वुमेन का रेप किसने किया, ताकि अभी भी लोगों को यही नोशन आए, यही माहौल बना रहे तनाव का कि दलितों के साथ अत्याचार हो रहे हैं। करने वालों को भी तो मेंशन करो। अगर उस जगह किया या तो आपका एजेंडा सिर्फ एक है, अपर कास्ट और लोअर कास्ट को लड़ाना है, ठीक। अगर आप इतना ही टू the pin point होकर मेंशन कर रहे हैं तो यहाँ भी मुसलमान को भी मेंशन करना चाहिए था आपको। या तो आप सिर्फ ये लिखिए कि रेपिस्टों ने लड़की का रेप किया, दो लोगों ने लड़की का रेप किया, कुछ लोगों ने लड़की का रेप किया। कास्ट लाने की जरूरत क्या थी? आप न्यूज़ स्प्रेड कर रहे हैं या फिर दो कम्युनिटीज़ के बीच में हेट, ये आप डिसाइड कर लीजिए एक बार बैठ के सोच के कि आपका एजेंडा क्या है। और अगर आप पिन पॉइंट कर भी रहे हैं तो इतना सेलेक्टिविज्म क्यों? ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, अगर आप यहाँ तक आ गए हैं तो बने रहिएगा। थोड़ा सा डाटा और है मेरे पास, और ये डाटा कहीं और से नहीं है, ये भी इन्हीं के जात वालों से है, the Quint से ही है। क्विंट का ये कहना है कि India reports 87 rapes per day, NCRB सरकारी एजेंसी है, इसका डाटा है। तो 87 रेप्स पर डे बहुत बहुत बड़ा नंबर है।
एक भी रेप हो अगर एक दिन में भी तो भी बहुत बड़ी बात है, ये भी नहीं होना चाहिए, लेकिन खैर डाटा है तो उसको बताना जरूरी है। इस रिपोर्ट का ये भी कहना है कि एनसीबी ये कहती है कि crime against women raises 7.3% in 2019 as compared to the same period in 2018। तो जो 2018 के तुलना में 7.3% से रेट और बढ़ ही गया है महिलाओं के खिलाफ जो क्राइम हो रहे हैं। अब यहाँ पे आप शब्दावली पे जाइए, बिल्कुल मैं चाहता हूँ आप यहाँ तक देख चुके हैं तो शेयर करिएगा। इन पोर्टलों का जो पाखंड मैं एक्सपोज करना चाहता हूँ, ये कह रहा है कि Uttar Pradesh state with most crime against women, Yogi Adityanath and BJP led UP topped the list of states with highest number of crimes against women. Highest बोल रहा, हाईएस्ट बोल रहा, टर्म को सुनिएगा। और यहाँ पे यूपी, bjp, योगी आदित्यनाथ, ये सब चीज़ें इसने मेंशन की है इस लाइन से, सीएम को बताया है, पार्टी को बताया है, और यहाँ पे दिखा दिया कि 59,853 सच इंसिडेंट्स। ठीक है, ठीक है भाई, अच्छा किया आपने बता दिया। अब उसके बाद तुरंत ही नीचे आसाम की बात की है, तो कैसे कवर किया मैं बताता हूँ। अब क्योंकि आपको यूपी में चुनाव आ रहे हैं, असर डालना था, bjp और योगी जी की छवि खराब करनी है, तो टर्म्स ऐसे यूज़ करने थे। लेकिन वहीं आसाम के लिए क्या टर्म यूज़ किए गए हैं, भले वहाँ भी भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार है, लेकिन टारगेट जब आपके पास वो नहीं होता तो आप उस हिसाब से काम करते हैं। तो यहाँ अभी टारगेट योगी जी हैं, तो काम कैसे किया जा रहा है आप ये सुनिए। आसाम ऑन the other, दो बार अदर लिखा हुआ है, other reported the highest rate of crimes against women. अब यहाँ भी हाईएस्ट है। अब आप कंपैरिजन भी कर रहे हैं तो हर चीज़ हाईएस्ट ही होगी, तो आप कंपैरिजन करें तो या तो यहाँ पे बताइए कि कंपैरेटिवली हाईएस्ट, कंपैरेटिवली लोएस्ट, या फिर uttar pradesh से कम, क्योंकि uttar pradesh हाईएस्ट है तो अगले सब अगर सारे स्टेट ही हाईएस्ट हैं तो लोएस्ट कौन है, मिनिमल कौन है। 117.8 पर लाख, हर लाख में, हर एक लाख में 117.8 क्राइम्स होते हैं महिलाओं के खिलाफ हर एक लाख पे। The crime rate registered per lakh women population also rose to 62.4 in 2019 as compared to 58.8 in 2018। अब रजिस्ट्रेशन भी बढ़ने लग गया है, 2018 में 58.8 होता था, अब 64.4 हो रहा है, 62.4 हो रहा है, 2019 में हुआ, पर हाईएस्ट तो यूपी का है। अब states with highest number of rape cases, Rajasthan. अब यहाँ देखिए, इसी पोर्टल का डाटा है, states with highest number of rape cases, Rajasthan reported the highest number of rapes with 5997 case followed by UP। मतलब यूपी में रेप केस हाईएस्ट नहीं है। मैं कोई बोस्ट करने वाली बात नहीं, कोई प्रशंसा या कोई खुशी की बात नहीं कि हम हाईएस्ट नहीं हैं, ये रेप की बात है। हम जितने कम हों उतना ही अच्छा, जीरो हो सबसे अच्छा वही है। लेकिन डाटा की बात करें अगर, तो पहले नंबर पे राजस्थान है, दूसरे नंबर पे यूपी है, सीधा 2000 से भी ज़्यादा का फ़र्क है।
तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश है। In terms of rate of rape cases, Rajasthan was the highest at 15.9, followed by Kerala. पर आप समझिए, इनकी टर्मिनोलॉजी बताना चाहती थी कि क्राइम अगेंस्ट वुमेन सबसे ज़्यादा यूपी में हो रहे हैं, लेकिन जब नीचे जब जा रहे हैं तो इन्होंने राजस्थान के सीएम का नाम नहीं बताया। क्यों? उनकी पार्टी का नाम नहीं बताया, क्यों? बताना था ना कि फंडिंग रुक जाती है आपकी। कुछ दो तीन डाटा के साथ और मैं हूँ, थोड़ा आप सब्र करिए मेरे साथ, वीडियो लंबी हो रही मुझे पता है, लेकिन अगर आप यहाँ तक हैं तो मैं चाहता हूँ शेयर करिए, ये सब चीज़ें सोशल मीडिया पे होनी चाहिए।